जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh Foji. दोस्तों crpf के अंदर जो टेक्निकल ट्रेड्समैन पदों की वैकेंसी आ रखी है, इसके संबंध में मैंने अलग अलग टॉपिक्स पे वीडियो बनाए थे, जैसे इनकी जॉब प्रोफाइल हो गई, सैलरी हो गई, प्रमोशन हो गई, ट्रेड टेस्ट हो गया, यानी कि लगभग हर ट्रेड के मैंने वीडियोज बना रखे हैं। तो उनके ऊपर बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, तो जो कॉमन कमेंट थे अलग अलग ट्रेड के, आज के वीडियो में आपको उन जो कमेंट का रिप्लाई है वो मिलेगा। एक प्रकार से क्यू एन ए सेक्शन आप समझ सकते हैं कि जो जो एक कमेंट थे, कॉमन कमेंट थे, उनके आपके डाउट इसके वीडियो के माध्यम से आपके क्लियर होने वाले हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर लेना। इसके अलावा अगर आप हमारे telegram group को ज्वाइन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, telegram group भी ज्वाइन आप कर सकते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में जो पहला कमेंट किया है ये है चांद तिवारी। ये बोलते हैं कि सर माली ट्रेड से या जो आर्मी का जो ड्रेस होता है, एक प्रकार से कॉम्बैट ड्रेस होती है, वो पहनने को मिलती है कि नहीं मिलती है। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं, अगर आप माली ट्रेड से भर्ती हो रहे हैं या फिर आप कोई भी ट्रेड मान लो, अगर किसी और ट्रेड के संबंध में अगर आपका डाउट हो इसके संबंध में, ड्रेस के संबंध में, तो आप किसी भी ट्रेड से भर्ती हो रहे हैं जहां पे आपकी पोस्टिंग होगी उस यूनिट के अंदर जो जीडी के जवानों को जो ड्रेस कोड मिलता है, जैसे आप कोबरा कमांडो में जाते हैं तो कोबरा की ड्रेस होगी, नॉर्मल जीडी बटालियन में होते हैं तो जो नॉर्मल जो कॉम्बैट ड्रेस होती है वो हो, या फिर आप वीआईपी सिक्योरिटी बटालियन जाते हैं, कहीं भी एनएसजी में जाते हैं, जहां भी आप जाते हैं तो जो वहां का जो ड्रेस कोड होता है वो आपको पहनने को मिलेगी, चाहे वो कॉम्बैट ड्रेस है, चितावर्दी या आर्मी ड्रेस, जो आप अपनी भाषा में बोलना चाहते हैं वो आपको पहनने को मिलेगी। तो ड्रेस के लिए आपका जो मन में डाउट आप बिल्कुल निकाल दें, आप किसी भी ट्रेड से भर्ती हो रहे हैं आपको वर्दी पहनने को मिलेगी। तो जहां तक मेरा विचार है वर्दी के संबंध में आप सभी का डाउट क्लियर हो गया, इसके अलावा किसी का डाउट मेरे हिसाब से नहीं रहेगा। अगला जो कमेंट किया है ये क्या है, हैप्पी मोहन, ये बोलते हैं कि सर बार बार पोस्ट का प्रमोशन का कोई चांस होता है क्या? तो ऐसा है कि बार बार पोस्ट से अगर आप भर्ती हो रहे हैं तो बार बार पोस्ट से प्रमोशन नहीं होता है। आप पूरी सर्विस करके आ जाएंगे, चाहे आप 20 साल की नौकरी के बाद रिटायरमेंट ले लें या फिर आप 60 साल की एज तक नौकरी कर लें, आपको कांस्टेबल बार्बर रैंक से ही मतलब आपको पेंशन आना पड़ेगा। वर्तमान की अगर सिचुएशन की हम बात करें तो कांस्टेबल बार्बर का प्रमोशन नहीं होता है। और इसके अलावा अगर आगे सिचुएशन कुछ ऐसी आ जाए या कोई ऐसा आदेश आ जाए कि प्रमोशन हो जाए, उसकी मैं बोल नहीं सकता, लेकिन वर्तमान में बार्बर ट्रेड से आपका प्रमोशन नहीं होगा। अगला कमेंट क्या है, विश्वजीत रॉय हैं, ये बोलते हैं सर ट्रेडमैन से कोबरा में जाने के बाद क्या राइफल मिलेगा? सर आप किसी भी ट्रेड से भर्ती हो रहे हैं, मैंने पहले भी आपको बोला था, चाहे आप कोबरा में जाएं चाहे आप नॉर्मल बटालियन में हो, कहीं भी रहें आप, आपको जिस ट्रेड से आप भर्ती हो गए हैं आपको उसी ट्रेड का आपको काम मिलेगा। अगर आप मान के चलो कोबरा में आप जाते हैं तो कोबरा की वर्दी आपको मैंने पहले बोला कि मिल जाएगी। राइफल की बात हम करें तो वही सेम सिस्टम ही रहेगा कि आपको जो साल में एक बार फायर करने का मौका मिलता है राइफल से वही मिलेगा। नहीं तो आपको ये नहीं है कि आप किसी भी कोबरा कमांडो आप कुक से भर्ती हैं, वाटर कैरियर से भर्ती है, सफाई कर्मचारी से भर्ती है, वाशरमैन से भर्ती हैं और आप चाहते हैं कि मैं कोबरा कमांडो बन जाऊँ या ऑपरेशन ड्यूटी करूँ, ऐसा कुछ संभव नहीं होता है। जो ट्रेड ऐसी जैसे बिगुलर है, माली है, ऐसी जो ट्रेड है जो कि नॉर्मल जीडी बटालियन में जीडी की तरह ड्यूटी करती हैं तो वो कोबरा में जाएंगे तो भी वो एक प्रकार की जैसे ड्यूटी कर सकती है। लेकिन जिन ट्रेड को नॉर्मल बटालियन में जो सिस्टम लागू नहीं है वो कोबरा में जाएं कहीं भी जाएं तो उनको सेम मैक्सिमम जो ट्रेड है इनको अपने ट्रेड का ही काम करना पड़ेगा। आपको ये नहीं है कि आप जैसे कोबरा कमांडो बटालियन से लेकर तो आप कोबरा की ड्यूटी करेंगे, आप उस बटालियन में पोस्टिंग होंगे लेकिन काम आपको अपनी ट्रेड का ही करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा काम आपको नहीं करना पड़ेगा। अगला जो कमेंट किया है ये क्या सोनू सैनी, ये बोलते हैं कि सर बिगुलर से एक्सपीरियंस मांगा गया है नहीं है, तो बिगुलर ट्रेड से एक्सपीरियंस का आपने नोटिफिकेशन में कहीं नहीं मांगा है और इसके संबंध में डिटेल में मैंने वीडियो बना रखा है जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के बारे में आपने नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में आपको जो crpf tradesman की जो मैंने सभी वीडियोज बना रखी है उसकी प्लेलिस्ट बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। नहीं तो आप मेरे चैनल पर विजिट करके जो प्लेलिस्ट का जो ऑप्शन कॉलम आता है उसके अंदर जाएंगे तो crpf tradesman related videos आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो देखना है तो लगभग टॉपिक मैंने इसके अंदर कवर कर रखे हैं, आप सभी प्रकार के उसकी वीडियो देख सकते हैं। और जो आपका जो कमेंट है ये बिगुलर का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का, इसके संबंध में मैंने उसके अंदर वीडियो बना रखा है, आप जाके उसको देख सकते हैं। अगला जो कमेंट किया है ये किया है राहुल खन्ना, ये बोलते हैं कि सर ट्रेडमैन में गन मिलेगा या नहीं। तो ये डाउट पहले भी आया था, सेम ये है। तो राहुल जी ऐसा है ट्रेडमैन के अंदर आपको जैसे बिगुलर ट्रेड हो गई तो आपको जीडी की ड्यूटी करनी है, आपको गन मिलेगी, हमेशा मिलेगी, जो जीडी की तरह ड्यूटी करनी है आपको। माली ट्रेड में भी आपकी नाइट ड्यूटी लगती है। नॉर्मल जो ट्रेड हो गया आपकी कुक है, वाटर कैरियर है, वाशरमैन है, सफाई कर्मचारी है, इन सभी ट्रेड से सिर्फ आपको फायर करने का मौका मिलता है। लेकिन जैसे एक आपकी टेलर ट्रेड हो गई और मोची ट्रेड हो गई, इस ट्रेड से अगर आप भर्ती होते तो आपकी नाइट ड्यूटी भी लगती है और साथ में बिगुलर, माली, पेंटर इनको भी और फिटर इनकी भी नाइट ड्यूटी लगेगी जो एमएमबी बोलते हैं। और जो बाकी ट्रेड आपकी बच जाती है, कुक हो गया, वाटर कैरियर हो गया, वाशरमैन हो गया, सफाई कर्मचारी हो गया, बार्बर हो गया, इन सभी की मतलब नाइट ड्यूटी भी नहीं लगती, राइफल भी नहीं मिलती है। आपको साल में एक बार फायर करने का राइफल से मौका मिलता है। तो आपका जहां तक मेरा विचार है डाउट क्लियर हो गया। अगर आप अपने ट्रेड के बारे में अगर आप बताते तो मैं आपको उसके संबंध विस्तार से बताता, लेकिन मैंने मोटा मोटा बता दिया कि कौन कौन सी ट्रेड की नाइट ड्यूटी लगेगी जिसको वेपन अथोराइज होगा और कौन कौन सी ट्रेड की नाइट ड्यूटी नहीं लगेगी। अब इसके बाद में कमेंट किया है, ये क्या है कि वी वी राज, ये बोलते सर मैं कुक से ट्रेड टेस्ट में क्या क्या होगा, कि मैं कुक, इन्होंने कुक से फॉर्म भरा है तो बोल रहा है कि इसके अंदर ट्रेड टेस्ट में क्या क्या होगा। तो ट्रेड टेस्ट के अंदर आपको कुक से संबंधित काम करवाया जाएगा। आपको खाना बनाना आना चाहिए, वेज है चाहे नॉन वेज है, इसके संबंध में आपको एक स्केल पता होनी चाहिए कि अगर आपको सौ आदमी का खाना बनाना है तो कितनी कितनी स्केल लगेगी, अगर आपको रोटी बनाने के लिए क्या प्रोसेस होगी, सब्जी बनाने के लिए क्या होगी, चिकन बनाने के लिए क्या प्रोसेस होगी। लेकिन लगभग आपको वेज और नॉन वेज सभी प्रकार की आपको जानकारी होनी चाहिए। सलाद काटने की आपको जानकारी होनी चाहिए, सलाद काटने का तरीका, सब्जी काटने का तरीका, इन सभी चीज़ का जो कुक से संबंधित होती है वही आपसे पूछा जाएगा, अलग से कुछ नहीं होता है। इसके अंदर आपको प्रैक्टिकल भी करवा के देखा जाता है और वर्बली क्वेश्चन भी किए जा सकते हैं आपसे। मतलब रोटी बनवा के देख सकता है, सब्जी बनवा के देख सकता है, मछली भी बनवा के देख सकता है, चिकन भी बनवा के देख सकता है। वो डिपेंड करता है जो आपका ट्रेड टेस्ट लेगा। लेकिन आपको जो ये प्रोसेस होती है कुक से संबंधित होती है ट्रेड टेस्ट में, यही प्रोसेस आपकी होंगी। और इसके संबंध में अलग से आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जब आपका ट्रेड टेस्ट नजदीक आएगा। अभी आप रिटर्न की तैयारी पे फोकस करें।
अगला क्वेश्चन किया है, ये क्या है, प्रिया कुमारी, ये बोलते हैं कि ट्रेड्समैन का प्रमोशन नहीं होता है क्या सर? तो ट्रेड्समैन का सभी ट्रेड का प्रमोशन नहीं होता है और सभी ट्रेड्स का हम ये भी नहीं बोल सकते कि होता है, मतलब कुछ ट्रेड का प्रमोशन होता है, कुछ का नहीं होता। जैसे आप कुक, वाटर कैरियर, सफाई कर्मचारी, बार्बर, वाशरमैन, इन सभी ट्रेड का प्रमोशन नहीं होता है। इसके अलावा हम बात करें बिगुलर का भी प्रमोशन होता है, माली का होता है, एमएमवी का प्रमोशन होता है, मोची का भी प्रमोशन होता है, टेलर का भी प्रमोशन होता है, बार्बर का प्रमोशन नहीं होता है। तो जो लगभग जो आपकी वैकेंसी है उसके अंदर मैंने सब लगभग कवर कर। इसलिए पायनियर ब्रांच की हम बात करते हैं, पायनियर के अंदर जो आप इसके अंदर मिस्त्री से भर्ती होते हैं, मैसन से सबसे फास्ट प्रमोशन इसके अंदर मैसन पोस्ट से होता है। तो आप अगर स्पेशल किसी ट्रेड के बारे में पूछना चाहते हैं तो आप अपने ट्रेड का नाम बताएं, नहीं तो जो मैंने बता दिया है इन इन ट्रेड का प्रमोशन होता है, बाकी ट्रेड का प्रमोशन इसके अंदर नहीं होता है। अगला जो कमेंट किया है ये किया है कि Raza tech Hind sir trade test की तैयारी कैसे करें? तो ट्रेड टेस्ट की तैयारी तो पहले आप अपने रिटर्न की तैयारी करें। रिटर्न को सबसे मैंने फोकस अभी आप रिटर्न पे दे, फिर आपका फिजिकल होगा, फिर आपका ट्रेड टेस्ट होगा। लेकिन आप जिस ट्रेड से आप भर्ती का फॉर्म अप्लाई करें तो उस ट्रेड के बारे में आप अगर वाशरमैन से कर रहे हैं तो आपको कपड़ा धोना, कपड़े प्रेस करना, वॉशिंग मशीन ऑपरेट करना, इन सभी चीज़ों की आपको जानकारी होनी चाहिए। कुक से करें तो आपको खाने से संबंधित जानकारी होनी चाहिए। तो उसी प्रकार से आप अपने घर के अंदर भी इन छोटी छोटी चीज़ों की तैयारी कर सकते हैं। कुछ ट्रेड ऐसी होती हैं जैसे बिगुलर ट्रेड वगैरह होती है तो बिगुल बजाने की आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप इस प्रकार के अगर कमेंट करते हैं तो सबसे बेस्ट यही रहेगा कि आप उसके अंदर अपने ट्रेड का एक पर्टिकुलर नाम देते हैं तो बेस्ट रहेगा। तो बिगुलर के लिए किसी न किसी प्रकार की कोई अकेडमी होगी। सबसे पहले आप इसके अंदर आप अपना मतलब ये वाला करके देखें कि जैसे आपने अपना फॉर्म अप्लाई किया तो अपने रिटर्न एग्जाम की तैयारी, फिर फिजिकल की तैयारी करें, फिर उसके बाद में आपको जब ट्रेड टेस्ट आएगा तब उस पर ज़्यादा फोकस करें। पहले आप अपने रिटर्न पे फोकस करें। और अगर आपका किसी भी ट्रेड से अगर ऐसी ट्रेड नॉर्मल ट्रेड है जिसका काम आप घर से में थोड़ा बहुत जैसे कुक वाटर कैरियर वगैरह, तो आप अपने घर से भी इसकी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। अगला कमेंट क्या है, ये भी चंडी तिवारी है, ये बोलते हैं कि सर सफाई कर्मचारी से जीडी में जा सकते हैं या नहीं? crpf tradesman से आप फॉर्म अप्लाई करें, किसी भी ट्रेड से आप जीडी में नहीं जा सकते हैं। सफाई कर्मचारी की बात नहीं कर रहे हम, किसी भी ट्रेड से आप जीडी में नहीं जा सकते हैं। सिर्फ बिगुलर, माली और पेंटर, ये तीन ट्रेड ऐसी होती हैं, इनका जब आप प्रमोशन हो जाता है तो ये जीडी में ऑटोमेटिक कन्वर्ट होती हैं। कांस्टेबल के दौरान आप इसके अंदर जीडी में नहीं जा सकते। आपकी पंद्रह सत्रह साल के बाद जब प्रमोशन आपका होगा तभी आप जीडी में आप ऑटोमेटिक आपका जो रैंक है हेड कांस्टेबल जीडी हो जाएगी, नहीं तो आप कोई भी ऐसी ट्रेड नहीं जिसके अंदर आप जीडी में जा सकते हैं। अगला कमेंट क्या है, निखिल गेमिंग, ये बोलते हैं कि सर crpf tradesman में भर्ती होने के बाद में कोबरा कमांडो जाने के बाद में कोबरा वर्दी मिलेगी कि नहीं मिलेगी? बिल्कुल भाई साहब जी, आप कोबरा बटालियन में से पोस्टिंग हो जाएंगे, आपको कोबरा वर्दी पहनने को मिलती है। मैंने पहले भी बताया था कि आप चाहे किसी भी फोर्स में बटालियन में जाएंगे, कहीं भी डिप्यूटेशन जाएंगे, वहाँ पे जो ड्रेस कोड होगा वो सेम आपके लिए लागू होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में टॉप टेन कमेंट यही थे। अगर ये कमेंट आपको और ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और आप आगे भी इस प्रकार के वीडियो चाहते हैं तो आप अपने कमेंट इसके अंदर जरूर करें। आपको दो चार पाँच दिन बाद हर एक वीडियो आएगा जिसके अंदर आपका भी जो कमेंट होगा पिक होगा उसका रिप्लाई आपको वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा। आज के वीडियो में बस यही जानकारी थी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद।